अगर आप नए हैं, तो इस वीडियो को लाइक करें और बॉलिवर्ड से जुड़ी खबरों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। बॉलिवर्ड एक्टर नवाजुदीन सिद्धी की कई दिनों से अपनी शादी शुदा जिन्दगी को लेकर सुर्ख्यों में हैं। नवाजुदीन पर लगे सभी आरोपों से मुकर गई हैं। अत्मी आलिया और नौकरानी के गंभीर आरोप लगाने के बाद नवाजुदीन कैमरे के सामने आ गए हैं। यहाँ पहली बार हैं जब नवाजुदीन ने पूरे मामले पर प्रतिक्रिया दी हैं। इंस्टेंट बॉलिवर से बात करते हुए नवाजुदीन ने अपनी पत्नी द्वारा लगाए गए आरोपों पर कमेंट किया है। कर रहे अफ़ा की तो हम जानना कहेंगी कि इन दिनों एक वीडियो आयरल वाता है आपके वाइस के तरफ से और आप मेड थी तो उसकर कुछ कहना चाहोगे क्या कहना चाहोगे आपके इसी मैं इन सब चीजों के बारे में कुछ कहना ने चाहता है। मैं इसके बारे में और बात नहीं करना चाहता। लेकिन इस मामले से मेरे बच्चों को काफी परेशानी हो रही है। मेरे बच्चे दुबई में पढ़ते हैं। लेकिन वे पिछले एक महीने से यहां मेरे साथ है। मेरी बस एक ही गुजारिश है कि मेरे बच्चों की पढ़ाई बंद न हो नवाजुद्दीन ने कहा। आखिर मामला क्या है। नवाजुद्दीन की माने उनकी पत्नी आलिया के खिलाफ धारा 452,323,504,506 के तहट मामला दर्ज कराया है। आलिया के नवाजुद्दीन के बंगले पर जाने के बाद उनकी मा और उनकी पत्नी के बीच कहां सुनी हो गई। इसके बाद नवाजुद्दीन की माने वर्सोवा पुलीस ने शिकायत दर्ज कराई थी। शिकायत के बाद पुलीस ने आलिया को पूछताच के लिए बुलाया था. पत्नी के गंभीर आरोप नवाजुद्दीन की पत्नी ने उन पर गंभीर आरोप लगाए हैं आलिया का कहना है कि नवाजुद्दीन और उनके परिवार ने उन्हें घर से बाहर निकालने की कोशिश की इसके अलावा उन्होंने नवाज के परिवार पर प्रताडित करने का भी आरोप लगाया है उनकी शोरा नाम की एक बेटी और यानी नाम का एक बेटा है आलिया ने मई 2020 में नवाजुद्दीन से तलाक के लिए अरजी दी है इस वीडियो को देखने के लिए आपका शुक्रिया